तीखी गंध होने के कारण लहसुन को कहीं भी पहचानना आसान हो जाता है। लहसुन के इस तेज गंध का कारण इसका एक परिवर्तनशील तेल है। पहले विश्व युद्ध के दौरान लहसुन का सफलतापूर्वक इस्तेमाल युद्ध के मैदान में घायलों के जख्मों को भरने में किया गया था। इस औषधि में कमाल के एंटीसेप्टिक गुण होने के कारण ये भयानक महामारी के रोकथाम में भी प्रभावकारी है। अगर लहसुन को लगातार सही मात्रा में लिया जाए तो ये कई प्रकार की बीमारियों से बचाता है और वह भी बिना किसी हानिकारक दुष्प्रभाव के। कई सालों से दुनिया भर में लहसुन के चमत्कारों पर प्रयोग हो रहा है। इस प्रयोग को करने वाले देशों में जापान, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी और रूस सबसे आगे है। उनके परिणामों से पता चला है कि ये न केवल रक्तचाप, कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड्स को कम करता है, बल्कि कई खतरनाक बैक्टीरिया को मारने के लिए एक एंटीसेप्टिक के रूप में भी काम करता है। रूस में लहसुन को रशियन पेनिसिलिन के रूप में जाना जाता है। अमेरिका के विशेषज्ञ इस विश्वास का समर्थन करते हैं कि सदियों से लहसुन को सभी सांस संबंधी संक्रमण जैसे कि ब्रोंकाइटिस, काली खांसी और दमा के इलाज के लिए आदर्श माना जाता है। ये आंत में फायदेमंद बैक्टीरिया को विकसित करता है। सभी मामलों में ये पाया गया है कि लहसुन हानिकारक नहीं है और इसका कोई दुष्प्रभाव भी नहीं है। ये उत्तेजक, अंगनाशक, लैक्सेटिव और मूत्रवर्धक है। लहसुन श्वसन तंत्र की समस्याओं, त्वचा की शिकायतों, कुष्ठ रोग, बुखार, पेट के रोगों, दस्त, अंतर्ग्रहण, जुकाम, वायरल, मोटापा, मधुमेह, गठिया जैसी बीमारियों के इलाज के लिए और महामारी को रोकने के लिए आदर्श माना जाता है। लहसुन में महत्वपूर्ण विटामिन और खनिज शामिल हैं। ये दिल के लिए एक बेहतर टॉनिक के साथ साथ प्रभावी वातहर और भूख उत्तेजक भी है। ये सलाह भी दी जाती है कि सर्दी, खांसी, गले में खराश, आवाज, अस्थमा और ब्रोंकाइटिस के मामले में शहद के साथ लहसुन का रस मिलाकर दिया जाए। लहसुन विष को खत्म करने के उपचार में सहायक है। पोषण और सुरक्षा के दृष्टिकोण से पका हुआ लहसुन कच्चे लहसुन से ज्यादा फायदेमंद है। अगर कच्चे लहसुन को अधिक मात्रा में लिया जाए तो कुछ मामलों में इसके कारण उत्तेजना, जलन, पाचन तंत्र में सूजन, एलर्जी, सूजन, सुस्ती और पानी की कमी भी हो जाती है। अच्छी तरह से पका हुआ लहसुन उत्तेजक ही नहीं होता है और इसका प्रतिकूल प्रभाव भी नहीं पड़ता है। पकने से लहसुन के स्वास्थ्य संबंधी गुण नष्ट नहीं होते हैं। इस औषधि में इतने गुण हैं कि किचन में इसके प्रयोग की मात्रा को बढ़ाया जा सकता है। लहसुन का खाने में लगातार प्रयोग करें या इसे कैप्सूल के रूप में लें जो गंधहीन होता है और इसका परिणाम भी काफी शानदार होता है। रोज तीन से छह कैप्सूल लें। यात्रा के दौरान भी इन कैप्सूलों को साथ लेकर चलें।